दर्शकों, मैं हूँ भगवती प्रसाद पुरोहित एडवोकेट और आप देख रहे हैं यूट्यूब का Kanooni Gyan चैनल। दर्शकों, यदि आप किसी प्रकरण में प्रतिवादी हैं, अर्थात आपके विरुद्ध कोई दावा पेश होता है, तो यह वीडियो आपके लिए अति महत्वपूर्ण वीडियो है। दर्शकों, यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आगे बढ़ने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि विधि की नई नई जानकारी के नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच पाए। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं।
दर्शकों, आदेश सात नियम ग्यारह सिविल प्रक्रिया संहिता में वाद पत्र का नामंजूर किया जाना के संबंध में प्रावधान दिए गए हैं। तो आइए समझ लेते हैं कि किन परिस्थितियों में वाद पत्र नामंजूर किया जाएगा। वाद पत्र निम्नलिखित दशाओं में नामंजूर किया जाएगा। आदेश सात नियम ग्यारह सीपीसी का उप नियम एक क, जहां वह वाद हेतु प्रकट नहीं करता है। दर्शकों, यदि किसी व्यक्ति के द्वारा कोई वाद प्रस्तुत किया है और उस वाद में कोई वाद कारण, अर्थात न्यायालय को ऐसा लगता है कि इस व्यक्ति को किसी तरह की कोई परेशानी है ही नहीं तथा बेवजह इस व्यक्ति के द्वारा वाद प्रस्तुत किया गया है, तो ऐसी स्थिति में न्यायालय वाद पत्र को नामंजूर कर सकता है। दर्शकों, आदेश सात नियम ग्यारह सीपीसी का उपनियम ख यह कहता है कि जहां दावाकृत अनुतोष का मूल्यांकन कम किया गया है और वादी मूल्यांकन को ठीक करने के लिए न्यायालय द्वारा अपेक्षित किए जाने पर उस समय के भीतर जो न्यायालय ने नियत किया गया है ऐसा करने में असफल रहता है, तो ऐसी स्थिति में भी न्यायालय प्रस्तुत वाद को नामंजूर कर सकता है। अर्थात दर्शकों, मूल्यांकन कम से आशय यह है कि किसी भी व्यक्ति के द्वारा जब दावा प्रस्तुत किया जाता है तो उसके द्वारा उस वाद में सहायता मांगी जाती है और जो सहायता उसने मांगी है वह सहायता प्राप्त करने के लिए उस व्यक्ति को उस वाद का मूल्यांकन करना होगा और यदि उसने मूल्यांकन ठीक नहीं किया है तो न्यायालय उसे निर्देशित करेगी कि आप इसका मूल्यांकन ठीक कीजिए, और यदि वह न्यायालय के आदेश का पालन नहीं करता है तो ऐसी स्थिति में वाद पत्र को नामंजूर कर दिया जाएगा। दर्शकों, आदेश सात नियम ग्यारह सीपीसी का उपनियम ग कहता है कि जहां दावाकृत अनुतोष का मूल्यांकन ठीक है किंतु वाद पत्र अपर्याप्त स्टाम्प पत्र पर लिखा गया है और वादी अपेक्षित स्टाम्प पत्र देने के लिए न्यायालय द्वारा अपेक्षित किए जाने पर उस समय के भीतर जो न्यायालय ने नियत किया गया है, ऐसा करने में असफल रहता है तो ऐसी स्थिति में भी वाद पत्र को नामंजूर कर दिया जाएगा। अर्थात यदि किसी व्यक्ति ने न्यायालय के समक्ष दावा पेश किया है, उसने मूल्यांकन भी ठीक किया है, लेकिन जो मूल्यांकन उसने किया है उसके अनुसार उसने न्याय शुल्क अर्थात स्टाम्प नहीं लगाए हैं, तो ऐसी स्थिति में भी न्यायालय के द्वारा उस वाद को नामंजूर कर दिया जाएगा।
अब दर्शकों, हम आदेश सात नियम ग्यारह का उपनियम घ समझ लेते हैं, जहाँ वाद पत्र में के कथन से यह प्रतीत होता है कि वाद किसी विधि द्वारा वर्जित है तो ऐसी स्थिति में भी वाद पत्र को न्यायालय नामंजूर कर देगा। अब हम विधि द्वारा वर्जित वाद किसे कहते हैं, इस बात को हम संक्षिप्त में समझ लेते हैं। जैसे यदि किसी व्यक्ति के द्वारा वाद उपभोक्ता फोरम में पेश करना चाहिए, लेकिन वह सिविल न्यायालय में किसी वाद को पेश कर देता है तो ऐसी स्थिति में सिविल न्यायालय के द्वारा उस वाद को नामंजूर कर दिया जाएगा, क्योंकि उपभोक्ता फोरम के मामले को सुनवाई के लिए अलग से व्यवस्था की गई है और उसके लिए स्पेशल कोर्ट बनाई गई है। इसी प्रकार यदि किसी व्यक्ति के द्वारा वक्फ बोर्ड की संपत्ति के संबंध में सिविल न्यायालय में वाद प्रस्तुत कर दिया जाता है तो ऐसी स्थिति में सिविल न्यायालय के द्वारा उस वाद को नामंजूर कर दिया जाएगा, क्योंकि सिविल न्यायालय को वक्फ की संपत्ति के संबंध में किसी भी वाद का विचारण करने का अधिकार नहीं है। तो दोस्तों, इस तरह से हम समझ सकते हैं कि विधि द्वारा वर्जित अर्थात विधि में उस वाद को प्रस्तुत करने के लिए कोई अलग व्यवस्था है तो उस अनुसार यदि किसी ने वाद प्रस्तुत नहीं किया है तो ऐसे वाद को न्यायालय के द्वारा नामंजूर कर दिया जाएगा। आगे सात नियम ग्यारह में उप नियम ङ कहता है कि जहाँ यह दो प्रतियों में नहीं भरा गया है, यह से आशय यहाँ वाद पत्र का है कि यदि वादी के द्वारा वाद पत्र को दो प्रत में प्रस्तुत नहीं किया गया है तो ऐसी स्थिति में भी न्यायालय के द्वारा उस वाद को नामंजूर कर दिया जाएगा। इसी प्रकार आदेश सात नियम ग्यारह सीपीसी का उपनियम च यह कहता है कि जहाँ वादी नियम नौ के प्रावधानों के पालन में असफल रहता है। यहाँ पर दर्शकों, आदेश सात नियम नौ की बात की गई है, तो इसके लिए हम आदेश सात नियम नौ को भी आगे जान लेते हैं कि आखिर क्या कहता है आदेश सात नियम नौ। दर्शकों, आदेश सात नियम नौ सीपीसी में वाद ग्रहण करने की प्रक्रिया के बारे में बताया गया है, जहां पर न्यायालय आदेशित करता है कि प्रतिवादी पर समन तामील आदेश पाँच नियम नौ के प्रावधानों के अनुरूप करवाई जाए, तब न्यायालय वादी को निर्देश देगा कि वह उतनी वाद पत्र की प्रतियां सादे कागज पर प्रस्तुत करेगा जितने वाद में प्रतिवादी गण है, जिसे वादी आदेश पारित के सात दिवस में प्रतिवादी गण पर समन तामील हेतु अपेक्षित शुल्क अदा करेगा। लेकिन दोस्तों, अब हम वापस से पीछे जाते हैं, जैसा कि आदेश सात नियम ग्यारह के उपनियम चार में प्रावधान है कि जहां वादी नियम नौ के प्रावधानों के पालन में असफल रहता है, तो दर्शकों, जब वादी आदेश सात नियम नौ जो कि हमने अभी देखा उसके अनुसार अगर तामील करवाने में या तामील के हेतु वह अपेक्षित प्रतियां प्रस्तुत नहीं करता है और उसके कारण यदि प्रतिवादी गण को तामील नहीं हो पाती है, तो ऐसी स्थिति में भी आदेश सात नियम ग्यारह के अंतर्गत वाद को न्यायालय नामंजूर कर सकती है। लेकिन दर्शकों, आदेश सात नियम ग्यारह सीपीसी का परंतुक भी है। परंतुक में आया है कि परंतु मूल्यांकन की शुद्धि के लिए या अपेक्षित स्टाम्प पत्र देने के लिए न्यायालय द्वारा नियत समय तब तक नहीं बढ़ाया जाएगा जब तक कि न्यायालय का अभिलिखित किए जाने वाले कारणों से यह समाधान नहीं हो जाता कि वादी किसी असाधारण कारण से न्यायालय द्वारा नियत समय के भीतर यथास्थिति मूल्यांकन की शुद्धि करने या अपेक्षित स्टाम्प पत्र के देने से रोक दिया गया था और ऐसे समय के बढ़ाने से इनकार किए जाने से वादी के प्रति गंभीर अन्याय होगा। अर्थात यदि न्यायालय को ऐसा प्रतीत होता है कि वादी के द्वारा मूल्यांकन को शुद्ध करने में या अपेक्षित स्टाम्प पत्र पेश करने में जो विलंब किया जा रहा है वह विलंब सद्भाविक है, अर्थात कहीं न कहीं उसमें वादी की कोई त्रुटि नहीं रह रही है, बल्कि उसे किसी कारणवश ऐसा करने से रोका गया है या कोई बाधा आई है, तो ऐसी स्थिति में उसे परंतु के तहत छूट प्रदान की जा सकती है। दर्शकों, अभी तक हमने इस वीडियो में केवल वाद को नामंजूर किए जाने के संबंध में बात की, लेकिन वाद खारिज के संबंध में कोई बात नहीं की। इसलिए दर्शकों, अब हम उसी संदर्भ में आगे बात कर रहे हैं कि यदि न्यायालय के द्वारा आदेश सात नियम ग्यारह सीपीसी में बताए गए कारण के तहत वाद को नामंजूर कर दिया जाता है और वादी को वाद में रही कमियों को सुधारने के लिए निर्देशित किया जाता है, लेकिन न्यायालय के निर्देश के पश्चात भी वादी ऐसा करने में असफल रहता है तो ऐसी स्थिति में न्यायालय वादी द्वारा प्रस्तुत वाद को निरस्त अर्थात खारिज कर देगी। दोस्तों, आज का वीडियो आपको कैसा लगा आप कमेंट कर ज़रूर बताएँ, और यदि यह वीडियो आपके लिए उपयोगी है तो इस वीडियो को अन्य लोगों तक भी शेयर कीजिए ताकि इस जानकारी का अधिक से अधिक लोग फ़ायदा उठा सके। तो अगले वीडियो में फिर मिलते हैं नई जानकारी के साथ। जय हिंद, जय भारत।